नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरी पुरानी वीडियो को इतने सारे लाइक्स देने के लिए, इतने सारे कमेंट्स और शेयर्स करने के लिए और व्यूज़ देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि आप लोगों को मैंने वादा किया था कि मेरी प्रेडिक्शंस चाहे सच हों या झूठ हों, मैं आप लोगों के सामने दोबारा से आऊँगा worldcupfinal ख़त्म होने के बाद। तो लीजिए, मैं आप लोगों के सामने हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरी लगभग 90% जो प्रेडिक्शंस थी वो बिल्कुल सच हो चुकी हैं। वैसे तो मुझे भी हैरानी हो रही है कि कैसे टीम India जैसे जैसे मैंने कहा वैसे वैसे ही खेली है, और शायद हो सकता है कि ऑस्ट्रेलिया टीम ने भी मेरा video मैच से पहले देख लिया हो और उसी के बेसिस पे उन्होंने भी अपना खेल दिखाया। वैसे ही उन्होंने मेंटल प्रेशर बनाया, चाहे वो बॉलर्स हों चाहे बैटर्स हों। शायद हो सकता है इंडियन टीम ने मेरी video नहीं देखी थी, इसकी वजह से वो लोग ये कल का मैच हार गए। अब दोस्तों, जो मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं उसमें सबसे ज़्यादा लोग यही लिख रहे हैं कि कैसे आप बिल्कुल बैंग ऑन प्रेडिक्शन कर सकते हैं, आपके भविष्य से आए हो। दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं इसका सारा श्रेय जो है वो भगवान को देना चाहता हूँ। भगवान यानी कि गॉड। एक बार वो कहते हैं ना कि 24 घंटे में एक बार आपकी जीवा पर सरस्वती जी ज़रूर विराजमान होती हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब मैं वो पुरानी video बना रहा था तो उस वक्त सरस्वती जी ज़रूर मेरे जीवा पर विराजमान थी। उन्होंने ही सारा सच मुझसे बुलवाया। तो उसके लिए सरस्वती माता और सभी भगवानों को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। अब जहां तक दोस्तों बात है मेरे सही और प्रिडिक्शन करने की, तो मैंने इतने साल हो गए गेम खेलते हुए और गेम को देखते हुए, cricket को देखते हुए इतने साल हो चुके हैं मुझे कि मैंने जब India फाइनल में पहुंची थी उससे पहले उनकी गलतियां एनालाइज करी कि उनकी गलतियां क्या-क्या थी और ऑस्ट्रेलिया किन चीज़ों में उनके ऊपर हावी हो सकती है, और उन सब एनालिसिस का निचोड़ निकाल के मैंने वो video बनाई थी। अब जैसे कि आप देखेंगे जो सेमीफाइनल मैच था उसमें राजेंद्र, रविंद्र जडेजा जैसा जो फील्डर है उसने ओवरथ्रो के रन्स दिए थे जबरदस्ती, जबकि क्रीज में था बैट्समैन सेमीफाइनल मैच में साउथ अफ्रीका के खिलाफ, उसने थ्रो किया जो कि डायरेक्ट थ्रो लगा और उन लोगों ने भाग के 2 रन ले लिए थे। तो वो कहीं ना कहीं मुझे पैनिक स्टेट नजर आ रहा था। पैनिक नहीं कहूंगा उसको, ये कहूंगा कि ओवर कॉन्फिडेंट लग रहे थे कि भैया कुछ भी हो जाए हम लोग तो मैच जीत ही जाएंगे, किसी भी सिचुएशन से हम लोग निकल के जो हैं वो जीत सकते हैं। एरोगेंस में, ओवर कॉन्फिडेंस में और कॉन्फिडेंट होने में यही फर्क है। ऑस्ट्रेलियंस जो थे जब वो 91 फॉर 7 थे अफगानिस्तान के खिलाफ, तो वो ओवर कॉन्फिडेंट नहीं थे कि हम लोग जीत जाएंगे, वो कॉन्फिडेंट थे। मैक्सवेल वहां पे खड़ा रहा, कमिंस वहां पे खड़ा रहा और वो दोनों मैच जिता के ले गए। कॉन्फिडेंस में और ओवर कॉन्फिडेंस में बहुत ही फाइन लाइन होती है। यही जो चीज़ है, यहीं पे टीम India मात खा गई। आप देखिए, जैसे मैंने एनालिसिस किया था, रोहित शर्मा 30, 40, 50, 60 रन मारेंगे, <clears throat> वो एग्जैक्टली 47 रन मारे और उसके बाद आउट हो गए। अगर दोस्तों ये गली cricket होता है या स्कूल cricket होता ना, और कोचेस होते हैं वहां पे उस स्कूल cricket में, तो इस गलती की वजह से जिस शॉट पे रोहित आउट हुए हैं उस ग्राउंड के कम से कम 15 से 20 चक्कर लगवाते। इतनी बड़ी गलती करी है रोहित ने। You are not playing a league match, you are playing world cup final match. आपने पहली बॉल पे छक्का मार दिया था, दूसरी बॉल पे चौका मार दिया था, तीसरी बॉल पे आगे बढ़कर आपको शॉट मारने की जरूरत नहीं थी। You just could have taken a single और आप दूसरे स्ट्राइकिंग दूसरे एंड पर आ जाते, नॉन स्ट्राइकर एंड पर आप पहुंच जाते और उसके बाद आप अगले ओवर में, उससे अगले ओवर में भी एक दो चौका छक्का मार के आप लंबी पारी खेल सकते थे। आपको 20-25 ओवर तक हर हालत में टिकना था। रोहित शर्मा ने यही गलती की, छक्का और चौका मारने के बावजूद भी तीसरी बॉल पे फिर आगे बढ़ गए। अब मैक्सवेल भी कोई छोटा मोटा बॉलर नहीं है, मेरे ख्याल से वो तकरीबन डेढ़ सौ से ज़्यादा विकेट ले चुका है वनडे मैचेस में। उसको पता था कि अब अगर ये तीसरी बॉल पे आगे बढ़ा तो मुझे कौन सी बॉल डालनी है, और उसने वैसी ही बॉल डाली और रोहित शर्मा कैच आउट हो गए। अब कहने वाले लोग ये भी कह सकते हैं कि भैया रोहित शर्मा की किस्मत खराब थी, वो तो ट्रेविस हेड ने कैच बहुत अच्छी ले ली, अगर यही कैच छूट जाती तो हो सकता है रोहित शर्मा 100 भी मार जाते, 150 भी मार जाते। तो दोस्तों इफ्स एंड बट्स पे ना दुनिया चलती नहीं है। और फाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया तो वैसे ही मौका नहीं देती है आपको, और फाइनल मैच में तो बिल्कुल भी मौका नहीं देगी। तो इसीलिए ये कहना बेकार है कि अगर कैच छूट जाती, अगर ये हो जाता, अगर वो हो जाता। ऑस्ट्रेलिया टीम थी सामने, श्रीलंका नीदरलैंड्स नहीं थी। आपको ये चीज़ें दिमाग में रख के खेलना पड़ता है। दूसरा दोस्तों, मैंने कहा था कि गिल जो है वो भी फेल साबित होंगे। हाँ, मैं मानता हूं कि इस साल गिल का साल जो है बहुत अच्छा रहा है। उन्होंने तकरीबन साढ़े सत्रह सौ के करीब रन बनाए हैं इस साल वनडे मैच में ही। परंतु जब फाइनल मैच का प्रेशर होता है उसके लिए आपको एक्सपीरियंस चाहिए या आपको वो एक रॉनेस चाहिए कि भैया, जैसे मैं कह रहा हूँ ना कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंट वाली बात, कि सामने कोई भी आ जाए मैं बॉल को खेलूंगा, बॉल अगर हिट करने के लिए होगी तो मैं मारूंगा।
वो बॉल नो डाउट हिट करने वाली थी, लेकिन फ्रंट फुट पे वो स्ट्रोक लेने वाला शॉट नहीं था, वो बैक फुट पे ही जाकर उसको पुल करना चाहिए था। तो उसकी वजह से शुभमन गिल भी सस्ते में ही चार रन बनाकर आउट हो गए। <clears throat> माफ कीजिएगा। अब उसके बाद आते हैं विराट कोहली पर। विराट कोहली का जैसे मैंने कहा था कि एक फेलियर ड्यू है, हालांकि 47 रन्स उनका फेलियर नहीं कहा जाएगा, बट विराट कोहली ने अपने स्टैंडर्ड्स इतने हाई सेट कर रखे हैं कि हम लोगों को लगता है कि अगर वो मैच के एंड तक नहीं गए तो इसका मतलब वो उनका फेलियर है। इतने स्टैंडर्ड्स हाई कर रखे हैं। मैं अपना पर्सनली स्पीकिंग विराट से मुझे कोई शिकायत नहीं है। विराट ने अपनी गेम खेली, वो जस्ट एक गलत शॉट खेलते हुए, गलत शॉट भी नहीं कहूँगा, किस्मत खराब थी उनकी कि इनसाइड एज लगा और वो बॉल विकेटों में चली गई। बट अगेन जैसे मैंने कहा कि वो इतने स्टैंडर्ड्स हाई कर रखे हैं उन्होंने, अब 58 की तो उनकी एवरेज है ओडीआई में। अब जिसकी एवरेज 58 की हो वो worldcup final match में 47 रन बनाएगा तो उसे अंडर पार स्कोर ही कहा जाएगा। <clears throat> तो विराट कोहली भी एक तरह से फेलियर ही साबित हुए। हालांकि पर्सनली स्पीकिंग मुझे ऐसी कोई ग्रजेस नहीं है विराट कोहली से, जैसा कि मैंने पहले भी कहा है। विराट कोहली अच्छा खेल रहे थे, अगर थोड़ी देर टिक जाते तो स्कोर को आगे तक खींच के लेकर जा सकते थे। बट जैसा कि मैंने पहले कहा, आप एक गलती कीजिए और ऑस्ट्रेलिया वाले आपको मैच में आने नहीं देंगे वापस। तो no hard feelings for Virat Kohli. उसके बाद दोस्तों आते हैं श्रेयस अय्यर पर। श्रेयस अय्यर भी मैंने आपको कहा था कि नहीं चलेंगे। See, Shreyas Iyer is not a big match player. वो आईपीएल अच्छा खेल सकते हैं, वो श्रीलंका के खिलाफ या इवन कई बार साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी, इंग्लैंड के खिलाफ भी रन बना सकते हैं। लेकिन जब आपकी सेमीफाइनल और फाइनल की बात आती है, नो डाउट उन्होंने सेमीफाइनल में भी रन बनाए थे, बट जब आपकी मेन फाइनल की बात आती है तो you need a big player to come up. वो उनमें, हालांकि वो 34 साल के हैं, बट वो चीज़ उनमें अभी तक दिखाई नहीं दी है। सेमीफाइनल मैच जैसा कि मैंने कहा, हाँ उन्होंने अच्छा खेला था और उन्हें बॉल भी अच्छी मिली थी। <clears throat> मैं ये नहीं कहूँगा कि सारी गलती उनकी थी। I was also expecting कि उनको शॉर्ट बॉल करेंगे और वो पुल मारते हुए आउट होंगे, बट उनको एक अच्छी बॉल मिली और उनका कीपर के पास एज चला गया। तो ये तो हुई श्रेयस अय्यर की बात। अब दोस्तों उसके बाद आते हैं सूर्य कुमार का नाम मैंने जानबूझकर पहले नहीं लिया था, रविंद्र जडेजा का नाम लिया था मैंने, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि अगर आखिरी के 10 से ज़्यादा ओवर रहते होंगे तो जडेजा को ही पहले बैटिंग के लिए भेजा जाएगा, और वही हुआ, बिल्कुल एकदम बैंग ऑन प्रेडिक्शन।
अरे माफ़ कीजिएगा, मैं केएल राहुल के बारे में तो बोलना भूल ही गया। केएल राहुल ने बहुत अच्छा खेला, थोड़ा सा स्लो ज़रूर खेला, सबसे हाईएस्ट रन गेटर वही थे इस मैच में India की तरफ से, 66 रन्स उन्होंने बनाए, बट जब एक्सेलरेट करने की बारी थी तो वो भी आउट हो गए। और मैंने आपको बोला ही था कि केएल राहुल स्पिन को भी अच्छा खेलते हैं, पुरानी बॉल को भी अच्छा खेलते हैं, तो वो 50 60 70 रन तक बना जाएंगे और उसके बाद आउट हो जाएंगे। वेरी फ्रैंकली स्पीकिंग, मुझे नहीं पता था कि मेरी ये प्रेडिक्शन भी सच हो जाएगी। मुझे ये तो पता था कि वो रन मार लेंगे, 40 50 60 70 रन तक पहुंच जाएंगे, उसके बाद क्या होगा ये नहीं पता था मुझे। ये सरस्वती माँ ने ही मेरे से बुलवाया है कि वो 60 70 रन बना के आउट हो जाएंगे। अच्छा, मैं बात कर रहा था उसके बाद जडेजा की। <clears throat> Jadeja जो है, मुझे ऐसा लग रहा था कि वो अच्छा खेल जाएंगे। जडेजा की मैं कह सकता हूँ कि थोड़ी बहुत प्रेडिक्शन जो है मेरी थोड़ी बहुत गलत हुई। हालांकि मैंने भी ये भी कहा था कि जुझारू प्लेयर हैं और वो रन मार सकते हैं, पर कह सकते हैं कि उन्हें भी कुछ कह सकते हैं कि अच्छी बॉल मिली और कुछ कह सकते हैं कि उन्होंने थोड़ा सा गलत शॉट भी खेला। बैकफुट पे आके उन्होंने जो है वो ड्राइव करने की कोशिश करी और वो ड्राइव उनसे लगा नहीं और कीपर के पास वो कैच आउट हो गए। तो बॉल भी अच्छी थी और शॉट भी जो है उन्होंने थोड़ा सा गलत खेला। अगर वो फ्रंट फुट पे आके खेलने की कोशिश करते तो शायद वो उसको छोड़ भी सकते थे, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो उनकी जो बॉल थी वो विकेट हाइट से बहुत ऊंची थी, वो चाहते तो उस बॉल को छोड़ भी सकते थे। बट जो किस्मत में लिखा है वही होता है। आप तो अपनी तरफ से कोशिश ही कर सकते हैं और उन्होंने कोशिश की भी, आउट हो गए नो डाउट। अब दोस्तों, अब आते हैं हम लोग सूर्य कुमार के ऊपर। सूर्य कुमार यादव का मैंने पहले भी कहा था कि हो सकता है मुझे कुछ यादव लोग गालियां दें, हालांकि किसी ने मुझे गाली दी तो नहीं। हो सकता है कि यादवों ने ये मेरी video देखी ही ना हो। मैं चाहूँगा कि अगर आपके कोई नोन है यादव तो आप उनको video ज़रूर शेयर कीजिएगा और मैंने जो एनालिसिस किया है वो उनको ज़रूर बताइएगा देखने के लिए। तो जैसा कि मैंने उस video में बताया था कि सूर्य कुमार यादव जो हैं वो टी ट्वेंटी के बैट्समैन हैं, वो वनडे के बैट्समैन नहीं हैं। वनडे में आपको जमकर खेलना होता है, आपको सिचुएशन के हिसाब से खेलना होता है। किसी ने, हाँ मेरे को याद आया, किसी ने मुझे कमेंट किया कि आप उसको कह रहे हैं कि वो टी ट्वेंटी का प्लेयर है, वो वनडे भी टी ट्वेंटी के तरीके से खेलता है, वो पचास बॉलों में सौ बनाता है। भाई साहब मुझे ये तो बता दो कितनी बार उसने पचास बॉलों में सौ बना दी है? एक बार शायद, उसके अलावा तो नहीं। अगर आप पंद्रह मैचों में, अठारह मैचों में एक बार पचास में से सौ बना रहे हो तो I will definitely से कि आप एक ओडीआई के अच्छे प्लेयर नहीं हो। You have to be consistent.
आप यही चीज 80 बॉलों में 100 रन बनाओ, लेकिन 10 में से 4 मैचेस में बनाओ, 3 मैचेस में बनाओ, तब आपको कंसिस्टेंट कहा जाएगा। विराट कोहली को किंग क्यों कहा जाता है, किंग कोहली उसे क्यों कहा जाता है? क्योंकि उसकी सेंचुरी बनाने की जो एवरेज है वो लगभग लगभग 4.8 मैचेस में है। हर लगभग पांचवें मैच में जो है 5.4 मैचेस में, 5.4 मैचेस में जो है वो एक सेंचुरी बनाता है, इसीलिए उसको किंग कोहली कहा जाता है। So Surya Kumar has to be consistent, otherwise one day में उनकी जगह नहीं बनती है। उनकी उम्र ऑलरेडी 35 से ऊपर है, इसलिए उनको ये छोड़कर उनको टी ट्वेंटी खेलना चाहिए। नो डाउट टी ट्वेंटी के बहुत अच्छे प्लेयर हैं वो, उनको वनडे फॉर्मेट छोड़ देना चाहिए और उनकी जगह ईशान किशन को मौका देना चाहिए। वो अच्छे बैट्समैन भी हैं और अच्छे कीपर भी हैं। और वैसे भी मेरे को लगता है जब पांड्या वापस आ जाएंगे तो सूर्य कुमार की जगह वैसे ही नहीं बनेगी। हाँ, श्रेयस अय्यर को तो जो है वो खिलाएंगे, क्योंकि श्रेयस अय्यर ने इस बार 2 या 3 हंड्रेड मार दिए थे, तो श्रेयस अय्यर की तो जगह बनेगी। तो ये तो था दोस्तों बैट्समैन का एनालिसिस। अब आते हैं बॉलर्स के ऊपर। बॉलर्स का जैसे कि मैंने आपको कहा था कि बुमराह की लाइन लेंथ जो है आप बिगाड़ सकते हो। आपने देखा होगा पहले ओवर में ही बुमराह ने 13 रन खाए थे, 3 चौके खाए थे बुमराह ने। अब ये मैं कैसे कह सकता हूं आपको, आप अगर सेमीफाइनल का मैच देखेंगे तो शुरू से ही India की बॉलिंग जो है वो वेवर्ड थी। India ने इतने रन, मेरे को याद है कि तकरीबन शायद 17 या 18 रन उन्होंने वाइड के दिए थे, जिसमें से down the leg side wide होके चौका चली गई थी। ऐसा 2 या 3 बार हुआ था सेमीफाइनल मैच में। तो एक जो वो प्राउडनेस की फीलिंग आ जाती है ना बॉलर्स में भी, वो प्राउडनेस की फीलिंग मेरे को लगता है आ गई थी कि भैया कुछ भी हो जाए हम कर लेंगे, हम जीत लेंगे, हमें 200 का टारगेट मिलेगा तब भी हम विपक्षी टीम को आउट कर देंगे, हमें अगर 250 का टारगेट मिलेगा तब भी हम उनको आउट कर देंगे। तो एक जो वो एरोगेंस वाली फीलिंग होती है ना कि भैया कर लेंगे हम, कोई टेंशन नहीं है, फाइनल मैच हो ऑस्ट्रेलिया हो सामने, कोई दिक्कत नहीं है, हम सबको उड़ा सकते हैं, कर देंगे। तो वो वाली फीलिंग एक मुझे सेमीफाइनल मैच में ही लग गया था कि इनके अंदर वो फीलिंग आ चुकी है। यहाँ पे कोच राहुल द्रविड़ का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होना चाहिए था। उनको, उनको बॉलर्स को, बैटर्स को ये समझाना चाहिए था कि भैया ये फाइनल मैच है। आप ये देखिए India के पास कोई भी प्लान भी नहीं था। रोहित शर्मा को यही था कि मुझे ऊपर आना है, 30 बॉलों में 50 रन बनाने हैं और उसके बाद आउट हो जाना है। उनके पास कोई दूसरा प्लान था ही नहीं कि मैं आऊंगा 50 रन मारूंगा 30 बॉलों में, उसके बाद कोहली आएगा, वो पूरी इनिंग एंकर करेगा, बाकी लोग उसके साथ साथ खेलते रहेंगे और हम लोग 300-320 तक पहुंच जाएंगे।
कोई प्लान बी था ही नहीं। विराट कोहली के आउट होने के बाद लिटरली उनके पास कोई प्लान नहीं था। आप देखेंगे उसके बाद एक तरह से ताश के पत्तों की तरह India ढह गई। हाँ, आप लोग ये कह सकते हैं कि आखिरी की जोड़ी ने हमारे तकरीबन 20 के करीब रन जोड़े। यहाँ पे मैं ज़रूर गलत हुआ हूँ, क्योंकि मैंने यह प्रिडिक्ट किया था कि बुमराह, शामी और कुलदीप और सिराज, ये चारों मिलकर अगर 15 से 20 रन भी दे दें तो बहुत हैं। अगर आप इन चारों का टोटल करोगे तो मेरे ख्याल से तकरीबन तकरीबन 35 रन इन चार लोगों ने बनाए हैं। तो 15 और 20 वैसे 35 ही होते हैं। <laughs> तो आप उस तरीके से कह सकते हो कि प्रेडिक्शन सही थी। बट खैर, जो मैंने प्रिडिक्ट नहीं किया उसकी मैं क्रेडिट नहीं लूंगा अपना। तो जैसे मैं आपको बता रहा था कि प्लान बी था ही नहीं India के पास। अगर प्लान बी होता तो वो उस पर स्ट्रिक्ट, मतलब उस पर जा सकते थे कि राहुल एंकर इनिंग खेल रहे थे, बट सूर्य कुमार यादव आए, वो चले गए, उन्होंने टिकने की कोशिश नहीं करी। कह सकते हैं आप कि ठीक है, उनके पास आखिरी के पुछल्ले बल्लेबाज रह गए थे तो वो मारने की कोशिश कर रहे थे, बट मारना भी आपको दिमाग से होता है। एवरीबडी नोज कि सूर्य कुमार जो है वो विकेट के पीछे मारेगा, इसीलिए वो उनको स्लो बाउंसर कर रहे थे कि उनको पेस ही ना मिले। तो जब आपको पता है कि दुनिया आपको समझ चुकी है कि आप विकेट के पीछे ही मारोगे तो वो आपको स्लो बाउंसर करेंगे, फिर भी आप वही शॉट बार बार खेल रहे हो। फाइनल मैच में कुछ तो नया लेके आते हैं आप, कुछ तो सरप्राइज एलिमेंट लाते हैं अपनी बैटिंग में। कोई भी हो, रोहित शर्मा हो, चाहे चाहे रोहित शर्मा अगर ये सोचता ना कि मुझे 20-25 ओवर तक टिक के खेलना है, मैं 40 मतलब 30 बॉलों में 50 रन नहीं बनाऊंगा, मैं 100 बॉलों में 100 रन बनाऊंगा, तो India की हालत कहीं ज्यादा अच्छी होती। प्लान बी नाम की चीज थी ही नहीं। अब वहीं आप ऑस्ट्रेलिया को देखिए, उन्होंने रेगुलर बॉलिंग करी, लेकिन टू the length उन्होंने बॉलिंग रखी। जब रोहित शर्मा मार भी रहे थे तब भी उन्होंने जो है अपने लाइन एंड लेंथ को स्टिक करके रखा। नौवें ओवर में ही वो मैक्सवेल को ले आए, वो अनएक्सपेक्टेड था, वो उनका प्लान भी था मैक्सवेल को लेके आना। वो चाहते तो जैम्पा को भी लेके आ सकते थे, वो खैर वो प्लान बी में उन्होंने जो सोचा होगा मुझे नहीं पता उसके बारे में कि उन्होंने क्या सोचा। वो मैक्सवेल को लेके आए, मैक्सवेल ने एक छक्का खाया, एक चौका खाया और तीसरी बॉल पे रोहित शर्मा की गलती से उनको विकेट मिल गई। और विकेट मिलते ही देखिए उन्होंने मैक्सवेल को हटा के कमिंस खुद आ गए। और आप India टीम की एक और कमजोरी देखिए कि ट्रेविस हेड ने दो ओवर किए, मिशेल मार्श ने दो ओवर किए, चार ओवरों में उन्होंने सिर्फ नौ रन दिए। माफ कीजिएगा, ये चार ही हैं, चार ओवरों में नौ रन दिए। आप उनके छठे और सातवें बॉलर को चार ओवर में सिर्फ नौ रन ले पा रहे हो, वहीं से आपकी हार तय हो गई थी। वहीं से पता चल गया था कि आपके पास कोई प्लान भी नहीं है।
बॉलर्स पे एक बार से दोबारा से आते हैं दोस्तों। बॉलर्स के पास भी प्लान भी नहीं था। जब आप पिटना शुरू हुए, मिशेल मार्श ने पंद्रह रन मारे, वो आउट हो गए, वार्नर जल्दी आउट हो गए, ठीक है। उसके बाद ट्रेविस हेड ने खूंटा गाड़ दिया कि भैया मैं तो आउट नहीं होने वाला। मेरे ख्याल से एक सौ सैंतीस रन मारे हैं ट्रेविस हेड ने। एक सौ सैंतीस रन मार के आप सोचिए दो सौ इकतालीस में से अगर कोई बंदा एक सौ सैंतीस रन मार जाएगा तो एक तरफा वो गेम ले गया। यहाँ पे मुझे लगता है कि टीम India ने एक टैक्टिकल मिस्टेक करी टीम चुनने में। हालांकि वो कहते हैं ना कि विनिंग कॉम्बिनेशन को नहीं छेड़ना चाहिए, विनिंग कॉम्बिनेशन को नहीं छेड़ना चाहिए। भाई साहब मैं कहता हूँ आपको विनिंग कॉम्बिनेशन को छेड़ना चाहिए था। आपको सिराज की जगह अश्विन को लेना चाहिए था बॉलिंग में। ट्रेविस हेड लेफ्ट हैंडर हैं, अश्विन ऑफ स्पिनर हैं, आपको उनके खिलाफ, ट्रेविस हेड के खिलाफ अश्विन को ज़रूर यूज़ करना चाहिए था। अश्विन जब भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले हैं उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है। अश्विन के होने की वजह से आपको एक एक्स्ट्रा बैट्समैन भी ज़रूर मिलता। फाइनल में आपको अश्विन को हर हालत में खिलाना चाहिए था। आपने देखा होगा कि ड्यू भी जो आई थी वो 35 ओवर के बाद आनी शुरू हुई थी। 35 ओवर तक आप अश्विन के कम से कम 7 से 8 ओवर खत्म करवा सकते थे और हो सकता है कि अश्विन 2 या 3 विकेटें ले जाता, और अगर ट्रेविस हेड को ले जाता वो तो मैच पूरा ओपन हो जाता। बट वहां पे India टीम ने टैक्टिकल मिस्टेक की है कि जी हम विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ ही जाएंगे, विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ ही जाएंगे। आप विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ फाइनल में नहीं जा सकते, आपको कंडीशंस की रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी, आपको देखना पड़ेगा कि पिच कैसी है, पिच कैसी बिहेव कर सकती है, आपको हर हालत में देखना पड़ेगा और पिच की कंडीशंस के हिसाब से ही आपको जो है अपने बॉलर्स तय करने पड़ेंगे। ये इंडियन टीम ने बहुत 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 बड़ी टैक्टिकल मिस्टेक की थी। बाकी के बॉलर्स पे आते हैं। शामी ने ठीक ठाक बॉलिंग करी, हालांकि वो पिटे भी, उनको एक ही विकेट मिला, बुमराह को 2 विकेट मिले। सिराज एज यूजुअल पिटे, उनको भी हालांकि मेरे ख्याल से 2 विकेटें मिली हैं, नहीं उनको भी एक ही विकेट मिली है, बुमराह को 2, शामी को 1 और सिराज को 1। कुलदीप यादव, जैसा कि मैंने कहा था कि वो पिट सकते हैं, पिटे तो नहीं उतना क्योंकि स्कोर भी इतना नहीं था, 241 ही बनाने थे, तो ठीक ठाक पिटे वो, तकरीबन पाँच साढ़े पाँच की रन रेट से पिटे वो। और रविंद्र जडेजा, जैसे मैंने कहा था कि रविंद्र जडेजा को भी जो है आप खेल कर निकाल सकते हैं और उनको भी पीट सकते हैं अगर आप उनको दिखाएं कि मैं आगे बढ़ रहा हूँ, या रुक कर आप उनको शॉर्ट बॉल पे मार सकते हैं। उन दोनों की भी पिटाई हुई थी, मतलब रविंद्र जडेजा की और कुलदीप की भी पिटाई हुई थी। तो ये तो था दोस्तों पिछले मैच का सारांश।
कि मैंने जो प्रेडिक्ट किया था वो क्यों किया था, कैसे किया था और क्या हुआ। अब एक नाराज़गी मुझे आप लोगों से भी है, जितने भी दर्शक मुझे देख रहे हैं, जितने भी दर्शकों ने मैच देखा, मैंने आप लोगों को याद होगा मैंने कहा था कि प्रेशर टीम India के ऊपर है। टीम India के जितने भी व्यूअर्स हैं, जितने भी उनके चाहने वाले हैं, वो उनके ऊपर अननेसेसरी प्रेशर क्रिएट कर देते हैं कि you have to win the world cup. मुझे भी बहुत दुख हुआ जब हम लोग worldcup हारे, लेकिन, लेकिन आप प्लीज उनको खुदा मत बनाइए। वो प्लेयर्स हैं, cricket एक खेल है, cricket रिलीजन नहीं है। आप cricket को रिलीजन मत बनाइए। cricket के अलावा भी और सारे खेल हैं India में। cricket देखिए, आईपीएल देखिए, उनको ब्लेम करने की ज़रूरत नहीं है कि इनको पैसे चाहिए सिर्फ, ये लोग पैसे खा लेते हैं, ये लोग आईपीएल खेलने के लायक ही हैं। भैया वो प्लेयर्स हैं, वो खुदा नहीं हैं। हाँ उन्होंने गलती की, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि हम आगे के मैचेस देखना छोड़ दें। ऐसा नहीं होना चाहिए और हमें उनसे अननेसेसरी एक्सपेक्टेशन भी नहीं रखनी चाहिए। अगर यहीं पे ऑस्ट्रेलिया टीम होती तो कभी भी, ठीक है, हारने पे सबको अफसोस होता है, वो बुरा भला उनके अखबारों में लिखते भी, हो सकता है उनके फैंस भी उनको कुछ ना कुछ कहते, बट इतना नहीं कहते और कभी भी ऑस्ट्रेलियन cricket टीम को देखने के छोड़ने की बात कभी नहीं करते। तो यहाँ पे मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि टीम India के साथ रहिए। उन्होंने अच्छा खेला यार, दस मैच उन्होंने अच्छे खेले हैं। ग्यारहवां मैच भी अगर वो कुछ डिफरेंट तरीके से खेलते, अपना जो उनका टेम्पलेट सेट था उससे नहीं खेलते, तो वो जीत सकते थे। वो सेम टेम्पलेट पे चले, इसकी वजह से हारे। आप समझिए इस चीज को। लेकिन हमें टीम India का साथ नहीं छोड़ना है। एक चीज और दोस्तों, हमें cricket के पीछे पागल भी नहीं होना है। इतनी गेम्स हैं दुनिया में, इतनी गेम्स हैं जो India खेलता है। अभी पीछे एशियन गेम्स हुई थी, उसमें India ने एक सौ सात मेडल जीते थे। और उसके बाद पैरा एशियन गेम्स हुई थी कि आप लोगों में से कितने लोगों को पता है कि जो पैरा एशियन गेम्स हुई थी उसमें से India को कितने मेडल मिले थे? क्योंकि कोई देखता ही नहीं है, कोई व्यूअरशिप ही नहीं है उसकी। उनको भी देखना शुरू कीजिए। कितने लोग जानते हैं कि पैरा जो एशियन गेम्स हुए थे उसमें शीतल देवी नाम की एक महिला थी, उन्होंने आर्चरी में गोल्ड मेडल जीता था India की तरफ से। फाइनल में उनका मैच सिंगापुर की एक लेडी से हुआ था।
उनके शीतल देवी के जो हैं वो हाथ नहीं है, वो पैरों से जो है अपना आर्चरी पकड़ रही थी और जो उसका कमान होता है वो पकड़ रही थी और वो जो है वो अपने पैर के अंगूठे से सेट करके वो तीर चला रही थी। उनकी जो अपोजिशन में थी सिंगापुर की लेडी, उनके हाथ थे, उनका नीचे का हिस्सा जो है वो पैरालाइज था, तो वो तो अपने हाथों से चला रही थी। ये अपने पैरों से जो है कमान को पकड़ के और तीर को जो है वो खींचकर मार रही थी और तब भी उन्होंने इस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता। तो अगर देखना है तो आप शीतल देवी को देखिए। और दूसरा एग्जाम्पल मैं आप लोगों को बताता हूं, गर्वित, उसने मेंस 400 मीटर में लगभग 48 सेकंड के अंदर 400 मीटर की रेस पूरी की थी, पैरा पैरा एथलेटिक होने के बावजूद। 48 सेकंड और मेरे ख्याल से 48.4 सेकंड्स में उसने 400 मीटर की रेस पूरी कर थी और गोल्ड मेडल जीता था। चलिए आप, मैं कहता हूँ पैरा एशियन गेम्स की तो आप छोड़िए, क्योंकि एशियन गेम्स नहीं देखता कोई, तो पैरा एशियन गेम्स कहाँ से देखेंगे आप लोग। एशियन गेम्स में आपको पता है India ने कितने मेडल जीते थे? वो तो हो सकता है लोगों को पता हो कि उसमें 107 मेडल जीते थे India ने। उसमें सात्विक और चिराग की जोड़ी जो इस वक्त वर्ल्ड की नंबर वन I think बन चुकी है, बैडमिंटन में India को पहली बार डबल्स में गोल्ड मेडल जिताया था। आप में से कितने लोगों को पता है ये बात? मुझे नहीं लगता कि जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं उनमें से पाँच परसेंट को भी ये बात पता होगी। पारुल चौधरी का मैच देखिए आप, पारुल चौधरी ने 5000 मीटर में जो है गोल्ड मेडल जीता था। <clears throat> आप एक बार उनकी रेस देखिएगा पारुल चौधरी की, पाँच किलोमीटर वो दौड़ी लड़की, सेकंड पे थी वो आखिरी के लगभग तीस, पच्चीस तीस मीटर तक। दूसरे देश की कोई मुझे नाम याद नहीं है उस देश की लड़की का क्या नाम था, वो उससे तकरीबन 30 मीटर पहले तक, पाँच किलोमीटर में 30 मीटर पहले तक वो उससे आगे थी। और एकदम से इसने फर्राटा लिया, उस लड़की ने लेफ्ट हैंड साइड पे, मतलब राइट हैंड साइड पे देखा, क्योंकि नॉर्मली लोग राइट हैंड साइड से ओवरटेक करते हैं। पारुल चौधरी ने उसको लेफ्ट हैंड साइड से ओवरटेक किया, जैसे ही उसने इधर देखा पारुल चौधरी ने उसको इधर से ओवरटेक किया और वो गोल्ड मेडल जीत गई। पता भी नहीं चला। देखनी है तो ऐसी रोमांचक चीज देखिए। नीरज चोपड़ा को तो सभी ने देखा होगा गोल्ड मेडल जीतते हुए, वो तो ऑफ कोर्स है, वो तो हार्ट ऑफ द नेशन है। अविनाश साबले को कितने लोग जानते हैं आप में से? उन्होंने 3000 मीटर स्टेपल चेज में, स्टेपल चेज होती है जिसमें कि आपको हर्डल्स के साथ जो है, और उसमें काफ़ी सारी चीज़ें, पानी भी होता है, रेत भी होती है, वो सब कूद के पार करके जाना होता है।
उसमें उन्होंने गोल्ड मेडल जीता और 5000 मीटर रेस में उन्होंने जो है वो सिल्वर मेडल जीता था। ये रेसेस देखिए आप और खेलों को बढ़ावा दीजिए, cricket भी देखिए, cricket में इंडियन टीम का साथ नहीं छोड़ना है, परंतु ये सब चीज़ें भी देखिए, तब आपको पता चलेगा कि हमारी फ्रेटर्निटी क्या है, हम लोग क्या हैं और क्या कर सकते हैं। और खेलों में भी पैसा है, व्यूअरशिप आएगी तो पैसा और बढ़ेगा। अपने बच्चों को हमें और खेलों की तरफ भी प्रेरित करना चाहिए। <clears throat> चलिए दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है। मेरी पुरानी वीडियो को ढेर सारा प्यार देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। इस video को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और व्यूज़ तो जितने हो सके उतने बार इसको ज़रूर देखिएगा। हाँ, जिन लोगों ने मेरी पुरानी video नहीं देखी है उन लोगों को शायद लग रहा होगा कि पता नहीं है जो कह रहा है वो सच कह रहा है या नहीं कह रहा, प्रेडिक्शन इसने करी थी या नहीं करी थी। तो उन लोगों के लिए मैं अपनी पुरानी video का जो है लिंक वो डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, आप वो video मेरी जाकर देख सकते हैं और ये भी देख सकते हैं कि मैंने जो प्रेडिक्शन करी थी वो मैच शुरू होने से तकरीबन 18 घंटे पहले करी थी। तो अभी के लिए दोस्तों आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। दो तीन दिन बाद में ही मैं आप लोगों के पास एक नया video लेके आऊँगा। शायद हो सकता है एक दोबारा से फिर आप लोगों से एक प्रिडिक्शन करूं, पर हाँ, जैसे आप लोगों ने कहा है कि अगले मैच का क्या प्रिडिक्शन होगा, या आप मुझे ये बता दीजिए कि world T twenty world cup में India का कैसा रहेगा। भैया मैं खुदा नहीं हूँ, सरस्वती माता ने आके मेरे से जो बुलवाया वो मैंने बोला। अगर टी ट्वेंटी के आसपास भी सरस्वती माता मेरी जीवा पे बैठी तो ही मेरे मुंह से सच निकलेगा, वरना नहीं निकलेगा। मैंने इस बार भी जो बोला है उसमें मैंने गेम को, India गेम की जो टीम है उसकी गेम को 10 बार खेलने के बाद एनालाइज किया है। India टीम 10 मैच खेली वो मैंने एनालाइज किया, ऑस्ट्रेलिया टीम के 10 मैच एनालाइज किए और ऑस्ट्रेलिया टीम का पुराना हिस्ट्री देखी, India टीम की पुरानी हिस्ट्री देखी और इस बार किस पैटर्न पे टीम India चल रही है, उनके पास कोई प्लान भी है या नहीं है, वो सब चीज़ें देखने के बाद मैं जिस निष्कर्ष पे निकला, जो मेरा निचोड़ निकला, वो मैंने पिछले video में बताया था आप लोगों को। तो इसलिए आप अभी से अगर कहेंगे कि आप प्रिडिक्ट करके बता दीजिए कि टी ट्वेंटी में कौन जीतेगा या अभी साउथ अफ्रीका का मैच आ रहा है टी ट्वेंटी का, उसमें कौन जीतेगा, मैं नहीं बता सकता, मैं प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। चलिए दोस्तों, अभी के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी ही आप लोगों के पास नई video लेकर आता हूं। जय श्री राम।